सुबाथू धरंपूर मार्ग पर वन विश्राम घ्री के समी लैंड स्लाइट होने से करीब तीन घंटे तक जाम लगा रहा बता दे कि एक बड़ा हाथ सा होते होते टल गया बस में सवार एक स्थानिय निवासी अपने बच्चों के साथ सुबातू से कत्नी की और जा रहे थे उन्होंने बताया कि पहाड़ी दरक कर अचानक से सड़क पर आगिरी लेकिन इस घटना से कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ है लोग निर्मान विभाग के सटीओ सतीश शर्मा का कहना है कि सड़क को खोलने का काम जारी है और जल्दी सड़क को खोल दिया जाएगा लाइफ टेम्स टीवी के लिए सोलन से ब्यूरो रिपोर्ट लाइफ टाइम्स टीवी के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा